बच्चों, आज हम पढ़ेंगे class seventh lecture first Hindi. सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारी एनसीईआरटी द्वारा निर्धारित पुस्तकें कौन-कौन सी है। वसंत भाग दो, दूसरी जो पुस्तक है हमारी वो है बाल महाभारत कथा और तीसरी व्याकरण। आज हम पढ़ेंगे बाल महाभारत कथा का पहला लेसन देवव्रत। गंगा एक सुंदर युवती का रूप धारण किए नदी के तट पर खड़ी थी। उसके सौंदर्य और नव यौवन ने राजा शांतनु को मोह लिया था। गंगा बोली, राजन, आपकी पत्नी होना मुझे स्वीकार है, पर इससे पहले आपको मेरी शर्तें माननी होंगी। क्या आप मानेंगे? राजा ने कहा, अवश्य। शांतनु के सामने गंगा ने शर्त रखी थी कि मैं कुछ भी करूंगी तो आप मुझसे नहीं पूछेंगे। तो शांतनु ने गंगा की इस शर्त को स्वीकार कर लिया था और समय पाकर गंगा से शांतनु के कई तेजस्वी पुत्र हुए और गंगा ने उन्हें नदी में बहाती गई उन सभी पुत्रों को और दोबारा हंसती मुस्कुराती हुई शांतनु के महल में आ जाती थी। इस प्रकार शांतनु गंगा के व्यवहार से हैरान थे। उनके आश्चर्य और क्रोध का कोई पारावार नहीं था, परंतु शांतनु गंगा को वचन दे चुके थे कि मैं आपको किसी भी प्रकार से आपके कार्य में बाधा नहीं डालूंगा। सात बच्चों ने को गंगा ने इसी भांति नदी की धारा में बहा दिया और आठवां पुत्र होने के पश्चात शांतनु से रहा न गया और जब वह उसको नदी में बहाने के लिए गई तो शांतनु ने कहा कि तुम्हें यह घृणित कार्य शोभा नहीं देता। राजा की बात सुनकर गंगा मन ही मन मुस्कुराई, परंतु क्रोध का अभिनय, अभिनय मीन्स नाटक, नाटक करती हुई बोली, हे राजन, क्या आप अपना वचन भूल गए हैं? मालूम होता है आपको पुत्र से ही मतलब है और आप मेरी परवाह नहीं करते। इस प्रकार शर्त के अनुसार आपके पुत्र को मैं नदी में नहीं फेंकूंगी। इस अंतिम बालक को मैं कुछ दिन पालूंगी और पुरस्कार के रूप में आपको सौंप दूंगी। यह कहकर गंगा बच्चे के को साथ लेकर चली गई। यही बच्चा आगे चलकर भीष्म पितामह के नाम से विख्यात हुआ। विख्यात मीन्स प्रसिद्ध हुआ। गंगा के चले जाने से राजा शांतनु का मन विरक्त हो गया, यानी कि जो सांसारिक मोह माया थी उससे दूर हो गया। उन्होंने भोग विलास से जी हटा लिया और राजकाज में मन लगाने लगे। एक दिन राजा शिकार खेलते खेलते गंगा के तट पर चले गए तो देखा किनारे पर खड़ा एक सुंदर और गठीला युवक गंगा की बहती हुई धारा पर बाण चला रहा था। बाणों की बौछार से गंगा की प्रचंड धारा एकदम रुकी हुई थी। यह दृश्य देखकर शांतनु दंग रह गए। इतने में ही राजा के सामने स्वयं गंगा आकर उपस्थित हो गई। गंगा ने इस युवक को अपने पास बुलाया और राजा से बोली, राजन, पहचाना मुझे?
इस युवक को। यही आपका और मेरा आठवां पुत्र देवव्रत है। महर्षि वशिष्ठ ने इसे शिक्षा दी है। शास्त्र ज्ञान में शुक्राचार्य और रण कौशल में परशुराम ही इसका मुकाबला कर सकते हैं। यह जितना कुशल योद्धा है उतना ही चतुर राजनीतिज्ञ भी है। आपका पुत्र मैं आपको सौंप रही हूँ, अब ले जाइए इसे अपने साथ। गंगा ने आशीर्वाद देकर देवव्रत का माथा चूमा और राजा के साथ उसे विदा कर दिया।